नमस्कार, जय हिंद। देखिए, ये आपका एक इंट्रोडक्टरी और syllabus से रिलेटेड वीडियो है। आपका सेकंड सेमेस्टर स्टार्ट हो चुका है, यानी कि जिसको आप इवन सेमेस्टर कहते हैं। सेकंड सेमेस्टर स्टार्ट हो चुका है, विश्वविद्यालय में क्लासेस आपकी चलने लगी हैं और ये ऐप पर की क्लासेस की पहली शुरुआत है। तो शुरुआत करने से पहले, यानी कि पढ़ना स्टार्ट करने से पहले हम लोगों को ये समझ लेना चाहिए कि भाई पढ़ना क्या-क्या है। और ये वीडियोस जो आपकी शुरुआती वीडियोस हैं ये यूट्यूब पर भी रहेंगी और ऐप पर भी होंगी, ठीक है। बाकी ऐप पर कंप्लीट कोर्स होगा जो कि आप ले सकते हैं। अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं, अभी तक आपने कोर्स परचेज़ नहीं किया है, यू कैन परचेज़ इट। आपको कोर्स के साथ किताबें भी मिल जाएंगी, ठीक है। आपको कोर्स लेते ही आपको जो वीडियो लेक्चर्स मिलेंगे वो मिलेंगे ही मिलेंगे, जो नोट्स और टेस्ट मिलेगा वो भी मिलेगा। साथ में ये जो किताब आपके syllabus की है वो भी मिल जाएगी, यानी कि उसका जो प्रिंट वर्जन है वो भी आपको मिलेगा। और दूसरी बात जो है, उसका ई बुक जो है, ये जो बुक आपके सामने है, इसका बुक का प्रिंट भी आपको शिप कर दिया जाएगा आपके एड्रेस पर, और साथ ही साथ जो इसका प्रिंट वर्जन है वो मिलेगा और इसका ई बुक आपको ऐप पर तुरंत एक्सेस करने को मिल जाएगा। यानी कि आपको कंप्लीट पैकेज मिलने वाला है। तो आपने अगर कोर्स अभी परचेज नहीं किया है and you can afford, you must do it, ठीक है। अगर आपने नहीं किया है तो आपको निश्चित रूप से करना चाहिए। ये आपकी स्टडीज़ को और बहुत ही बेहतर बना देगा, एक्स्ट्रा लेवल का बना देगा, ठीक है। तो पढ़ने से पहले हम लोग स्टार्ट करेंगे और ये समझेंगे भाई syllabus क्या पढ़ना है, syllabus क्या है, कितने पेपर हैं, क्या कुछ पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, इसकी समझ थोड़ा सा विकसित करेंगे। कितना मिड टर्म के लिए पढ़ना है, कितना एंड टर्म के लिए पढ़ना है, इसी वीडियो में एक ही साथ समझ लेंगे ताकि दोबारा इस संबंध में आपके कोई भी क्वेश्चन ना बचे, ठीक है। तो आइए सबसे पहले ये समझते हैं कि भाई इस सेमेस्टर में आपको पढ़ना क्या-क्या है। तो सेमेस्टर जो है आपका वो है सेमेस्टर टू, ठीक ना, सेमेस्टर टू है बीए सेम टू, ठीक है। और क्या विषय हम लोग पढ़ेंगे, इंग्लिश पढ़ेंगे, और इंग्लिश का syllabus हम लोग डिस्कस करेंगे BA 2nd semester का, ठीक है। सेकंड सेमेस्टर का जो syllabus होगा उसका डिस्कशन यहाँ पर हम लोग करने वाले हैं, ठीक है। अब बात करें कि कितने पेपर पढ़ने होंगे। अभी आप फर्स्ट सेमेस्टर में पढ़ करके आए हैं, सेम वन में आपने क्या पढ़ा था, सेम वन का पहले एक बार बात करें कि सेम वन में आपने क्या पढ़ा था। तो सेम वन में जो आपने पढ़ा वहाँ पर तीन पेपर पढ़े। क्या पढ़ा, E N G, E N G one zero one, E N G one zero two.
और ENG 103, ठीक है, ये तीन पेपर आपने पढ़ा। लेकिन ये जो पहला पेपर है इसको सभी ने नहीं पढ़ा। जिन्होंने इंग्लिश का मेजर वन लिया था, यानी कि इंग्लिश को एज मेजर वन सब्जेक्ट लिया था, उन्होंने इंग्लिश का 101 पढ़ा। बाकी के लोगों ने केवल दो पेपर पढ़े, 103 एंड 102। अब पहला क्वेश्चन जो आपकी तरफ से रेज होता है कि क्या सेकंड सेमेस्टर में भी 101 पढ़ना है, तो इसका उत्तर अभी जान लीजिए कि नहीं पढ़ना है। क्या है, 101 जैसी कोई चीज़ आपके सेकंड सेमेस्टर या आगे के किसी सेमेस्टर में नहीं है। ये केवल एक बार पढ़ना था और वो आप पढ़ चुके। क्लियर। अब आपके syllabus में कितने पेपर होंगे? दो पेपर होंगे। क्या होंगे? पहला होगा ENG 104, ठीक है, और दूसरा होगा ENG 105, ठीक। ये दो पेपर आपको सेकंड सेमेस्टर में पढ़ने हैं, यानी कि इसकी तरह आपको कोई डिवीज़न नहीं है कि जो मेजर वन में लिया है नहीं लिया है, इसका सेमेस्टर वन की तरह ऐसा कुछ भी नहीं होगा। आपको सेकंड सेमेस्टर में क्या पढ़ना है, केवल और केवल दो पेपर पढ़ने हैं, ENG 104 और ENG 105। दोनों ही किसके पेपर हैं? दो के दोनों पोएट्री के पेपर हैं। इसको कहते हैं English Poetry वन। क्या कहेंगे? English Poetry वन, और इसको कहेंगे English Poetry टू, ठीक है। English poetry one and English poetry two नाम के दो पेपर हैं जो कि उन सभी स्टूडेंट को पढ़ना है जिन्होंने अंग्रेजी विषय ले रखा है। यानी कि आप चाहे मेजर वन में लिए हैं, मेजर टू में लिए हैं, मेजर थ्री में लिए हैं, किसी भी प्लेस पर आपने अंग्रेजी का पहला पेपर सेलेक्ट किया हुआ है, आपको यही दो पेपर पढ़ने हैं। यानी कि आपको सेकंड सेमेस्टर में केवल और केवल पोएट्री पढ़नी है। पोएट्री का syllabus क्या है अब उस पर चर्चा करते हैं। दोनों पेपर में अलग-अलग क्या चीज़ें हैं उसकी बातचीत करते हैं, ठीक है। तो अब देखते हैं भाई पेपर में क्या-क्या है, ठीक। तो आइए थोड़ा सा बढ़ते हैं नीचे। ये है आपका पहला पेपर जिसको कहेंगे पोएट्री वन, ठीक है। ये है ENG 104 जिसका नाम है English Poetry वन। तो English Poetry वन में देखिएगा चार यूनिट, चार यूनिट इसमें भी हैं, चार यूनिट आपके अगले पेपर में भी हैं, ठीक है, क्लियर। तो चार यूनिट यहाँ भी हैं, चार यूनिट वहाँ भी हैं। और इसके लिए क्या है सिस्टम, यूनिट वन में आपको Forms of Poetry पढ़ना है, यूनिट टू में आपको Stanza Forms पढ़ना है, thereafter unit third and unit four.
ये दो चीज़ें हैं जिसमें यूनिट थर्ड में आपको तीन राइटर पढ़ने हैं, तीन राइटर्स की तीन पोएम्स पढ़नी है, ठीक है, विलियम शेक्सपियर, जॉन डन और Alexander Pope. और यूनिट फोर में आपको चार पोएट्स पढ़ने हैं, Thomas Gray, William Blake, William Wordsworth and John Keats. अब एक तरीके से अगर बात की जाए तो शेक्सपियर से नियो क्लासिकल तक, यानी कि एटीन सेंचुरी की हाफ पार्ट तक आपको यूनिट थर्ड में पढ़ना है, और रोमांटिसिज्म यानी कि उसके बाद से रोमांटिसिज्म तक जो है आपको यूनिट फोर में पढ़ना है। इसी तरीके से जो विक्टोरियन एज है यानी कि उन्नीसवीं शताब्दी का लेटर पार्ट, उसको आपको अगले पेपर के एक यूनिट में पढ़ना है और ट्वेंटियथ सेंचुरी अगले यूनिट में पढ़ना है। तो इस तरीके से आपको शेक्सपियर से लेकर के ट्वेंटियथ सेंचुरी तक की पोएट्री का एक सैंपल पढ़ना है, ठीक है। बात क्लियर है इतनी? तो इसमें ज़रा सा देखेंगे, समझेंगे एक एक चीज़ें क्या हैं। जैसे सबसे पहले forms of poetry. Forms of poetry का मतलब है कि कौन कौन सी पोएटिक फॉर्म है, ठीक है, यानी किस किस रूप में, किस किस जॉनरा में पोएट्री लिखी जाती है। उसमें आठ आपको पढ़ने होते और ज़्यादा हैं, लेकिन मेजर मेजर जो आठ हैं उनको आपको पढ़ना है। पहला है सॉनेट, जो कि एक चौदह लाइन की पोएम है, इसको डिटेल में समझेंगे। दूसरी है एलिजी, तीसरा है इपिक, सॉरी तीसरा है ओड, चौथा इपिक, पांचवा बैलेड, छठवां लिरिक और सातवां ड्रामेटिक मोनोलॉग है, और फाइनली आठवें नंबर पर है Allegory, ठीक है। ये आठ पोएटिक फॉर्म्स हैं जो कि आपको पढ़नी है। ये आठ की आठों पोएटिक फॉर्म्स वेल डिफाइंड हैं, बहुत अच्छे से लिखी गई हैं। आपकी जो बुक है ये, जिसको हम लोगों ने कहा है a handbook of English poetry, इसमें आठ की आठों पहला जो चैप्टर है उस चैप्टर में इस पर, इसी यूनिट पर बातचीत की गई है। आगे बढ़ेंगे, दूसरा दूसरी यूनिट है स्टैंजा फॉर्म, ठीक है, जिसमें आपको केवल चार स्टैंजा फॉर्म्स पढ़नी है। स्टैंजा फॉर्म्स बहुत सारे होते हैं, लेकिन उसमें से आपको चार पढ़ने हैं। चार कौन कौन से? पहला हीरोइक कपलेट पढ़ना है, जो कि चासर के साथ बिगिन होता है और नियो क्लासिकल में जाकर के अपने पीक पर होता है। उसके बाद इसका बहुत रेयर यूज़ किया जाता है। क्लियर? देयर आफ्टर जो दूसरा है वो Blank Verse है। Blank Verse भी एलिजाबेथन के समय में ही बिगिन हुआ, ठीक है, और देयर आफ्टर ड्रामा में खूब पॉपुलर हुआ, इपिक पोएट्री में खूब पॉपुलर हुआ, ठीक है। एंड देयर आफ्टर अगला है तीसरा वाला Spenserian stanza. Spenserian stanza Edmund Spenser ने uh, इसको ओरिजिनेट किया अपनी फेरी क्वीन लिखने के लिए, और उसके बाद से ये पॉपुलर हुआ, बहुत से अन्य uh, कई सारे पोइट्स ने इसका यूज़ किया। और चौथा जो आपको पढ़ना है Terza Rima, एक एंशिएंट फॉर्म है जो कि बाद के पोएट्स में, रोमांटिक पोएट्स ने भी यूज़ किया। Terza Rima तीन लाइन का स्टेंजा फॉर्म है। तो यही चार स्टेंजा फॉर्म्स पढ़ने हैं, और ये स्टेंजा फॉर्म आपकी बुक में चैप्टर टू है। कौन सा चैप्टर है? चैप्टर टू है जो आपकी बुक है, ठीक है, हैंडबुक ऑफ English Poetry, इसमें चैप्टर टू है, ठीक है।
और ये चैप्टर वन है, ठीक, चैप्टर वन। अब एक बात ध्यान रखिएगा, इस बुक को ऑर्डर करने के लिए आपके पास कई तरीके हैं। आप Amazon पर ऑर्डर कर सकते हैं, लेकिन Amazon पर आपको ये बुक थोड़ा महंगी मिलेगी, ठीक है। आप मार्केट में ले सकते हैं, मार्केट में भी आपको ये किताब दो सौ पचहत्तर रुपये में मिलेगी, ठीक है। आप डायरेक्टली हमसे ऑर्डर करेंगे, एक कॉल करके व्हाट्सएप पर या फिर ऐप के थ्रू, ठीक है, ऐप पर, व्हाट्सएप पर या फिर कॉल के थ्रू आप इसको ऑर्डर कर सकते हैं। तब ये किताब आपको बहुत सस्ते में मिल जाएगी। कितने में मिल जाएगी? दो सौ बीस रुपये में ये आपके घर डिलीवर हो जाएगी। बात समझ रहे हैं? आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, केवल आप ऐप को इंस्टॉल करिए, उसमें जाइए, बुक को करिए। उसमें भी आपको प्रॉब्लम है, नहीं कर पा रहे हैं, सिंपली आप कॉल लगाइए और पूछिए या फिर व्हाट्सएप पर एक मैसेज करिए कि आपको बुक चाहिए। हम आपको एक क्यूआर कोड भेजेंगे, उस क्यूआर को स्कैन करके आप अपने मोबाइल फ़ोन में अगर कोई ऑनलाइन पे पेमेंट का ऑप्शन यूज़ करते हैं, कोई पेटीएम या फिर फ़ोन पे, जो भी पे पेमेंट के ऐप्स हैं उसको अगर यूज़ करते हैं तो आप उसके ज़रिए पे कर सकते हैं। अगर उसको नहीं यूज़ करते हैं, घर में कोई यूज़ कर सक करता है, अड़ोस पड़ोस में कोई यूज़ करता है, यार मित्र यूज़ करते हैं, तो उनसे पेमेंट करवा करके उसका एक स्क्रीनशॉट लीजिए, अपना एड्रेस लिखिए और वो स्क्रीनशॉट हमको व्हाट्सएप पर भेज दीजिए। विद इन टेन डेज़ आपको किताब आपके घर पर डिलीवर हो जाएगी। इससे बड़ी एक सुविधा और है जो कि आपको लगभग अगले मंडे, नेक्स्ट मंडे यानी कि छब्बीस छब्बीस या सत्ताईस तारीख है नेक्स्ट मंडे को, ठीक है, उसके बाद से आपको गोरखपुर में अवेलेबल हो जाएगी। आप हमको इसी तरीके से ऑर्डर करेंगे, ठीक है, या आप ऑनलाइन पेमेंट का कोई ऑप्शन नहीं है, आप कैश में पेमेंट करेंगे तो इसी कास्ट पर, ये जो दो सौ बीस रुपये की कास्ट है, इसी कास्ट पर आपको जब हम विभाग में आएंगे, गोरखपुर है, विभाग में आकर के आप हमसे खुद ले सकते हैं डायरेक्ट। मेरे पास ये किताबें कई सारी रहेंगी, ठीक है, पब्लिशर ने हमको भेज रखी है। और आ, मैं ये ऑप्शन इसलिए भी उपलब्ध करा रहा हूँ क्योंकि मार्केट में आपको दो सौ पचहत्तर की मिलेगी, आपको कम से कम पचपन, पचास पचपन रुपये का जो है बेनिफिट हो जाए, सस्ती मिल जाएगी, स्टूडेंट्स का जितना फ़ायदा हो जाए। और आप इससे भी सस्ती चाहते हैं तो आप ऐप पर केवल पचहत्तर रुपये में, ओनली सेवेंटी फाइव रुपीज़ में ये किताब ई बुक के रूप में पढ़ सकते हैं, ठीक है। लाइफ टाइम एक्सेस मिलेगा आपको, कभी भी उस किताब को कहीं भी अपने फ़ोन में ओपन करके आप पढ़ सकते हैं। और कितने में मिलेगी वहाँ पर? केवल पचहत्तर रुपये में। आप ऐप पर जा कर के एक बार ज़रूर चेक करें, ठीक। और नहीं तो आप Amazon किंडल पर भी इस किताब को पा सकते हैं, हर जगह मिलेगी, ठीक है। तो ये हुई बात दो यूनिट्स की। यूनिट वन जो है Forms of Poetry है, यूनिट टू जो है वो Stanza Forms है। देर आफ्टर आपके पास विलियम शेक्सपियर हैं, जिनकी इनका एक Sonnet है let me not To the marriage of true minds, ये Sonnet नंबर 116 है, 116 नंबर का Sonnet है और ये आपको अपने syllabus में पढ़ना है। और ये जो है आपका चैप्टर 4 है। कौन सा चैप्टर है? ये चैप्टर 4 है आपकी किताब में, जो हैंडबुक ऑफ English Poetry है उसमें जो विलियम शेक्सपियर हैं ये चैप्टर 4 पर हैं, जॉन डन चैप्टर 5 पर हैं और Alexander Pope चैप्टर 6 पर है। क्लियर? हर चैप्टर के एंड में आपको एंड टर्म एग्जामिनेशन के लिए एमसीक्यूज दिए गए हैं, ठीक। तो आपको ये पढ़ना है। There after आपको 4 पोइट्स नेक्स्ट यूनिट में पढ़ने हैं। यहाँ पर Thomas Gray, William Blake, William Wordsworth और जॉन कीट्स, ठीक है। ग्रे एटीन सेंचुरी का पोएट है, बाकी के विलियम ब्लेक एटीन सेंचुरी के लेटर पार्ट का है, प्री रोमांटिक्स इनको हम लोग कह सकते हैं, ठीक है। और विलियम वर्ड्सवर्थ और जॉन कीट्स ये रोमांटिक पोएट्स हैं। क्लियर? तो इन दोनों को आपको इसमें पढ़ना है और इनको भी आप इसी कंटिन्यूएशन में देख सकते हैं। थॉमस ग्रे ये चैप्टर नंबर सेवन होगा बुक में, और William Blake chapter number eight होगा, विलियम वर्ड्सवर्थ चैप्टर नाइन होगा और जॉन कीट्स चैप्टर टेन होगा। क्लियर? अब आप सोच रहे हैं कि बीच का जो चैप्टर थ्री है वो कहाँ गया किताब का और आपके syllabus में आगे क्या है। तो अगला जो पेपर है वो आपका बिगिन होता है paper E N G one zero five, that is English poetry two, ठीक है। तो English Poetry टू का जो पहला यूनिट, यहाँ भी देखिए चार चार यूनिट आपको दोनों पेपर्स में मिलेंगे। तो पहली यूनिट जो यहाँ पर है वो है Poetic Devices, जिसमें आपको पोएट्री की डिवाइसेस के विषय में पढ़ना है, जिन डिवाइसेस का यूज़ पोएट्री में किया जाता है, जिससे पोएट्री को सुंदर बनाया जाता है, पोएट्री क्रिएट की जाती है, उन डिवाइसेस के विषय में पढ़ना है। कुछ डिवाइसेस हैं जैसे Structure है, पोएट्री का Structure क्या होता है, पोएट्री में Tone क्या होती है, Theme क्या होती है, राइम क्या है, Rhythm क्या है, इस Rhyme Scheme क्या है, Kinds of Meter क्या है, Stressed Unstressed Syllable क्या है, फिगर ऑफ स्पीच क्या है, आयरनी क्या है, इन्वर्जन क्या है, नेगेटिव कैपेबिलिटी है, जक्स्टापोजिशन है, और ये सारी चीज़ें आपको पढ़नी है। तो यही सारी की सारी चीज़ें आपकी बुक के चैप्टर थ्री में है। किसमें है भाई? चैप्टर थ्री में ये सारी की सारी चीज़ें लिखी गई हैं। क्लियर? अब एक चीज़ अगर ध्यान दें तो ये इसको इंट्रोड्यूस क्यों किया गया? शुरू के दो यूनिट Poetic Forms, दूसरी यूनिट Stanza Forms, तीसरी यूनिट Poetic Devices, और उसके बाद ये जो यूनिट फोर है ना, इन्हीं इसी यूनिट फोर को फुलफिल करने के लिए यूनिट फोर में आपको इन सब की जरूरत पड़ेगी। बिना इनकी हेल्प के आप यूनिट फोर कंप्लीट नहीं कर सकते। इसमें जो प्रैक्टिकल क्रिटिसिज्म है।
ये जो प्रैक्टिकल क्रिटिसिज्म है उसके लिए इन Poetic Devices का, पोएटिक फॉर्म्स का और जो Stanza Forms हैं उन सभी का आपको ज़रूरत पड़ेगा। ठीक है, तो इसी यूनिट 4 के पर्पस को फुलफिल करने के लिए आपके बिगनिंग में तीन चीज़ें ऐड की गई हैं। इनको बहुत थॉरली पढ़ेंगे तभी आप यूनिट 4 का एक क्वेश्चन सॉल्व कर पाएंगे। और गारंटी इस बात की है कि हर एग्जामिनेशन में, यानी कि जो मिड टर्म होगा, मिड टर्म होगा वहाँ पर एक क्वेश्चन आपको इसका मिलना मिलना तय। ठीक है, अब इतनी बात क्लियर। आगे बात करें तो ये तो हुआ, ये जो है चैप्टर 3 है और ये आखिरी यूनिट है और ये आखिरी चैप्टर है जिसको हम लोग चैप्टर 17 कहेंगे। बीच में फिर से 6 पोइट्स बचे। पहले 3 जो हैं ये विक्टोरियन एज के हैं। किस एज के? विक्टोरियन एज के, विक्टोरियन पोइट्स, ठीक ना, विक्टोरियन पोइट्स हैं, विक्टोरियन एज के। ये सब ट्वेंटियथ सेंचुरी के पोइट्स हैं। ठीक है, बात क्लियर। ये सब के सब ट्वेंटियथ सेंचुरी के हैं। तो इसी तरीके से वहाँ जहाँ तक हम लोगों ने बिगिन किया था, चैप्टर 10 पर एंड किया था, अब यहाँ पर चैप्टर 15 में आपको मिलेगा अल्फ्रेड लॉर्ड टेनिसन, जिसमें टेनिसन का Introduction मिलेगा, यूलिसिस पोएम का टेक्स्ट मिलेगा, उसका Introduction मिलेगा, ग्लोसरी मिलेगी, क्वेश्चंस मिलेंगे। ठीक है, मैथ्यू आर्नल्ड मिलेगा चैप्टर 16 पर, नहीं सॉरी चैप्टर 11 था ये, ये चैप्टर 11 है। और मैथ्यू आर्नल्ड आपको मिलेंगे चैप्टर 12 पर, रॉबर्ट ब्राउनी आपको मिलेंगे चैप्टर 13 पर, टी एस इलियट आपको मिलेंगे चैप्टर 14 पर, डब्ल्यू बी ईट्स मिलेंगे चैप्टर 15 और फिलिप लार्किन होंगे चैप्टर 16। ये टोटल 17 चैप्टर्स की टू द पॉइंट बुक है, आप उसको ले लेंगे और यही इतना आपको पढ़ना है। लेकिन अभी एक क्वेश्चन छूट रहा है आपका, एक बात आपके मन में होगा कि भाई आपके एग्जामिनेशन दो होने हैं, कौन कौन से? एक मिड टर्म होना है, एक एंड टर्म होना है। इसको जब हम हटा दें, चलिए ये हटा दिया मैंने, ठीक है। दो एग्जाम होने हैं, एक जो है होना है आपका मिड टर्म, ठीक ना, मिड टर्म होना है, ये कब होगा? अप्रैल में होगा, ठीक। दूसरा जो है आपका वो एंड टर्म होना है, जो कि आपका मई या जून में होना है, ठीक है। यही आपको समय दिया गया है और आपको जित-, जितना बताया गया है, जितना पता है, ये कैसा होगा? डिस्क्रिप्टिव होगा, डिस्क्रिप्टिव होगा, ठीक है। और इसमें टोटल 6 क्वेश्चंस होंगे।
एक घंटे का समय होगा और तीन क्वेश्चन करने होंगे, सॉल्व थ्री क्वेश्चंस। ठीक है, बात क्लियर, इतनी बात आप सबको पता है। अब एक क्वेश्चन आए कितनी यूनिट आएगा, दोनों पेपर से अप टू यूनिट थ्री मान करके चलिए। ठीक है, तरीके से तो मिड टर्म है तो दो यूनिट होना चाहिए, लेकिन आप ये बात मान करके चलिए कि अप टू यूनिट थ्री आपके इस पेपर में आना तय है। ठीक है, यूनिट थ्री दोनों पेपर के, ठीक है, three three unit, unit one two and three. चलिए यहीं पर हम लिखते हैं वन टू एंड थ्री। ठीक है, लेकिन एक बात के लिए आपको निश्चित रूप से तैयार रहना चाहिए, क्योंकि आपके जो सेकंड पेपर की यूनिट फोर है, ठीक है, यूनिट फोर जो है आपके सेकंड पेपर की, वो प्योरली डिस्क्रिप्टिव की चीज़ है। इसलिए हमें जहाँ तक उम्मीद है इस यूनिट से एक क्वेश्चन आपके मिड टर्म में निश्चित रूप से पूछा जाना चाहिए। तो आपको मिड टर्म से पहले इस यूनिट के लिए भी तैयार रहना चाहिए, यानी कि यहाँ से जो एक प्रैक्टिकल क्रिटिसिज्म का क्वेश्चन पूछा जाएगा उस क्वेश्चन के लिए आपको निश्चित रूप से तैयार रहना चाहिए, क्योंकि ऐसा कुछ स्पष्ट दिया नहीं गया है कि दो ही यूनिट से क्वेश्चन आएगा। पिछली बार जो मिड टर्म हुआ है उसमें शुरू के तीन यूनिट से क्वेश्चन बने हैं, तो आपको तीन यूनिट तो तैयार ही रखना चाहिए और इस लिहाज से आपको सेकेंड पेपर का यूनिट फोर भी तैयार रखना चाहिए। यानी कि एक तरीके से देखा जाए तो आपको मिड टर्म से पहले कम से कम सेकेंड पेपर के चारों यूनिट और फर्स्ट पेपर के कम से कम तीन यूनिट आपको पढ़ लेने हैं, और इसके लिए आपको बहुत नियमित और बहुत संयमित होकर के निश्चित रूप से पढ़ाई करनी है। बाकी बचा आपका एंड टर्म, तो एंड टर्म के लिए आपके भैया क्या हैं, एमसीक्यूज हैं। क्या है भाई, एमसीक्यूज हैं। तो एमसीक्यूज के दो तरीके हैं। पहला तो आपको बुक में हर चैप्टर के बाद एमसीक्यूज मिलेंगे, ठीक है, चैप्टर के बाद एंड में हर एक चैप्टर के बाद आपको आठ से दस, पंद्रह, बीस एमसीक्यूज मिलेंगे। प्लस आपके पास दूसरा ऑप्शन अवेलेबल होगा टेस्ट का, ठीक है, टेस्ट जो आपको मिलेगा उस टेस्ट में आपको एमसीक्यूज क्वेश्चंस मिलेंगे। There after इसके बाद अगर और नेसेसरी हुआ और भी टेस्ट क्वेश्चंस की ज़रूरत हुई तो आपको एमसीक्यूज के नोट्स भी प्रोवाइड कर दिए जाएंगे अगर आवश्यकता समझ आई तो, ठीक है। जहाँ तक मुझे उम्मीद है कि टेस्ट और बुक से ही आपका काम कंप्लीट हो जाएगा, ठीक। तो यही इतनी बातें हैं, यही इतनी चीज़ है जो आपको पढ़नी है। बस इतनी सी जानकारी थी इस छोटे से वीडियो में, जिसमें हम लोगों ने समझा about the syllabus of BA second semester, ठीक है। अब नेक्स्ट वीडियो से हम लोग एक एक टॉपिक पर चलेंगे और ये निश्चित समझिएगा कि जो एक एक टॉपिक्स हैं इसके, यानी कि जैसे हम लोग अगर पहले पेपर से बिगिन करें तो सबसे पहले आपका आता है यूनिट 1 Forms of Poetry। 8 topics हैं, तो निश्चित रूप से इस पर हम लोग छोटे बड़े जो भी बनेंगे 8 वीडियोस बनेंगे। एक वीडियो में एक ही टॉपिक हम लोग डिस्कस करेंगे। इससे ये फ़ायदा होगा कि आपको बाद में खोजने में, पढ़ने में हेल्प होगी। ठीक है, दोबारा का रिवीजन जब आपको करना होगा तो आपको टॉपिक खोजने में चीज़ें ईजी होंगी। क्लियर है? और जब पोइट्री की बात आएगी तो निश्चित रूप से जानिए कि एक वीडियो में तो पोइट्री कंप्लीट होगी नहीं, तो कम से कम एक वीडियो में हम लोग राइटर का Introduction समझेंगे, दूसरे वीडियो में हम लोग राइट, अ, पोइट्री का Introduction समझेंगे और उसके बाद कंटिन्यूएशन में हम लोग जितने वीडियोस में टेक्स्ट ख़त्म होगा छोटे-छोटे वीडियोस के माध्यम से हम लोग छोटी पोएम होगी तो एक वीडियो में, बड़ी-बड़ी जो पोएम्स हैं उनको एक से अधिक वीडियोस में उसके टेक्स्ट को लाइन बाय लाइन समझने की कोशिश करेंगे एंड फाइनली आपका syllabus ख़त्म करेंगे। पहला टारगेट होगा कि पहली दो यूनिट्स, सबसे पहले यूनिट 1 2 पेपर 1 की, there after unit 1 and 2 आपके पेपर 2 की। ठीक है, तब हम लोग बात करेंगे यूनिट 4 की, जो कि प्रैक्टिकल क्रिटिसिज्म है, यानी कि प्रैक्टिकल क्रिटिसिज्म आपको लिखना कैसे है उस पर चर्चा होगी। देयर आफ्टर यूनिट 3 और पेपर 1 की यूनिट 3 एंड 4, इनके पोएट्स की चर्चा करेंगे हम लोग, ताकि हम लोग पहले मिड टर्म के लिए तैयार हो लें, देयर आफ्टर एंड टर्म के लिए तैयार हो लें। कोशिश हमारी ये होगी कि जो मिड टर्म एग्जामिनेशन आपका आए उसके पहले आप दोनों पेपर के कंप्लीट syllabus को पढ़ चुके हों। ना कंप्लीट पढ़ चुके हों तो कम से कम 90% syllabus आप पढ़ चुके हों, जिससे कि आपको कहीं से भी कोई क्वेश्चन आए आपको किसी प्रकार की परेशानी ना हो। दूसरी चीज़, एक जो बड़ी समस्या हुई आपके साथ कि आप फर्स्ट सेमेस्टर जैसे तैसे पढ़ लिए, एग्ज़ाम दे लिए, लेकिन आप पढ़ नहीं सके। ये बात सत्य है, कोई झुठला नहीं सकता, आप भी झुठला नहीं सकते, हम भी झुठला नहीं सकते, क्योंकि आपका एडमिशन हुआ, एडमिशन के कुछ ही दिन में आपका एग्जामिनेशन मिड टर्म शुरू हो गया, मिड टर्म खत्म हुआ, फिर से एंड टर्म आ गया, तो आपको पढ़ने का मौका नहीं मिला। आप पढ़ करके एग्ज़ाम पास कर लें, यानी कि एग्ज़ाम पास करना तो एक अच्छी बात है, एग्ज़ाम में नंबर मिलना अच्छी बात है, लेकिन जो आपका syllabus है उसको पढ़ना भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि नंबर तो आपके काम आएंगे ही आएंगे, साथ ही साथ आपके जो जानकारी है, आपका जो ज्ञान है, वही आपको आगे विशेष रूप से काम आएगा। तो इस वीडियो में इतना। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे The Sonnet, फिर Sonnet के बाद एक एक टॉपिक पर एक एक वीडियोस आते रहेंगे। ठीक है, किसी दिन एक से ज़्यादा वीडियोस आ सकते हैं, किसी दिन कोई वीडियोस नहीं आ सकते हैं। जैसे जैसे हम रिकॉर्ड करते जाएंगे एक एक करके आपको अपलोड होते जाएंगे, और जैसे ही हम, अ, नेटवर्क एरिया में पहुंचेंगे निश्चित रूप से हम कुछ लाइव डिस्कशन भी आप लोगों से करेंगे, ताकि आप अपनी समस्याएं पूछ सकें। वैसे भी समस्याओं को पूछने के लिए आप चैट बॉक्स में पूछ सकते हैं। वास्तव में ये जो क्लासेस हैं ये 10 तारीख से ही बिगिन होनी थी, लेकिन ये पाँच दिन डिले से बिगिन हो रही हैं, उसके पीछे थोड़ा सा रीज़न है, आ, वो रीज़न हम फिर कभी बताएंगे, लेकिन फ़िलहाल अभी क्लासेस आपकी स्टार्ट हो रही हैं। अब नेक्स्ट वीडियो से आपको टॉपिक मिलेंगे। और चलते चलते आखिरी बात, अगर आपने अभी तक कोर्स को सब्सक्राइब नहीं किया है, जस्ट गो फॉर that. आप ई बुक भी ले सकते हैं। अगर कोर्स परचेज करने की सोच रहे हैं तो आपको ई बुक या बुक लेने की ज़रूरत नहीं है, कोर्स के साथ ही आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी। नहीं तो आप अगर कोर्स लेने की आपकी कैपेसिटी नहीं है then you can go for book, and book भी आपको अगर महंगी लगती है you can go for e book. But मेरा सजेशन ये होगा कि अभी से थॉरोली स्टडी आप प्रारंभ कर दीजिए, वही आपके लिए बहुत अच्छा होगा। आपको बहुत ज़्यादा समय इंग्लिश पर देने की ज़रूरत नहीं है। आप डेढ़ से दो घंटे का समय अगर रोज़ नियमित रूप से अंग्रेजी को दे देंगे तो आप निश्चित रूप से पूरे syllabus को अच्छे ढंग से पढ़ भी लेंगे, आपका syllabus भी समय से पूरा हो जाएगा, आप अच्छे अंक भी पाएंगे, आपको जानकारी भी रहेगी। तो बस इतनी सी बात, क्योंकि आपको तीन विषय पढ़ने होते हैं तो इंग्लिश पर दो घंटे देंगे। इसी तरीके से दो दो घंटे अगर आप बाकी के दो विषयों पर भी दे देते हैं तो आप छः घंटे की पढ़ाई में अपना बीए को का कोर्स पूरा कर सकते हैं। साथ में अन्य जो प्रिपरेशंस आप करते हैं, चार से छः घंटे का समय आपको उधर भी बच जाता है। तो बस इतनी सी जानकारी, मिलेंगे नए वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद।